नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं, अगर आप अपना इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का customer id भूल गए हैं तो आप कैसे पता करेंगे अपना customer id. इस वीडियो में आपको एक आसान तरीका बताऊंगा जिसके माध्यम से आप अपना इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का customer id को बड़ी ही आसानी से पता कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। और दोस्तों, यहाँ पर आपको customer id की आवश्यकता क्यों पड़ती है, क्योंकि आप यहाँ पर इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का मोबाइल बैंकिंग को चालू करना चाहते हैं, लेकिन आप वहां पर चालू नहीं कर सकते हैं बिना customer id का। तो यहां पे आपको customer id की जरूरत पड़ती है। तो सिंपली यहां पे अपना customer id को पता करने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, तो मैं इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाला हूं। सिंपली यहां पे अपना इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन को यहाँ पे सिंपली इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करेंगे जैसे आपके सामने इस तरह से यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा लॉगिन नाउ। बस क्या करेंगे, सिंपली आप इस लॉगिन नाउ पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको सिंपली देखने को मिलेगा अकाउंट नंबर, उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा customer id, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर। तो यहाँ पे आपको तो customer id पता नहीं, यहाँ पे अपना customer id को कैसे पता करेंगे। यहाँ पे आप सिंपली अपना अकाउंट नंबर आपको पता होगा तो यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर को फिलअप करेंगे। और यहाँ पे अपना customer id तो पता नहीं होगा, जहाँ पे आपको customer id को यहाँ पे नहीं फिलअप कर सकते, क्योंकि आपको customer id पहले पता करना होगा, तब अपना customer id फिलअप करेंगे। उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ और मोबाइल नंबर फिलअप करके यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं, रजिस्टर कर सकते हैं। तो यहाँ पे अपना customer id को पता करने के लिए कैसे आप पता करेंगे, यही मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाला हूं। तो यहाँ पे अपना इस एप्लीकेशन के थ्रू अपना customer id को पता नहीं कर सकते हैं। इसके लिए सिंपली आपको करना क्या है कि आपको सिंपली बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पे आपको करना क्या पड़ेगा कि आपका जो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक है आपको कस्टमर केयर को कॉल करना पड़ेगा, क्योंकि आपको बिना कस्टमर केयर कॉल किए हुए आप अपना customer id को कभी भी नहीं पता कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली अपना डायलर पैड ओपन करेंगे। डायलर पैड ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको एक नंबर पे कॉल करना होगा। वो नंबर क्या है मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ। सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे आपको नंबर टाइप करना है one double five two double nine, इस नंबर पे सिंपली आपको कॉल करना है। तो गाइस यहाँ पे आपको ध्यान रखना, आपको उसी नंबर से कॉल करना है जो भी नंबर आपके बैंक अकाउंट से लिंक हो। यानी आपने जब भी अपना इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में अकाउंट खुलवाया होगा, खुलवाते समय आपने जो भी मोबाइल नंबर दिए होंगे उसी मोबाइल नंबर से आपको कॉल करना है गाइस। और यहाँ पे आपको और एक चीज़ का ध्यान रखना है, जिसके नाम से अकाउंट होगा उसी को कॉल करना है। यानी आप अगर आप किसी लेडीज़ का है तो यहाँ पे क्या करेंगे, उस लेडीज़ को ही कॉल करना होगा, क्योंकि लेडीज़ ही बात कर सकती, मैंने बात करेगा वहाँ पर। अगर आप जेंट्स का अकाउंट है, आप लेडीज़ बात करें नहीं होगा। तो इसलिए आपको ध्यान रखना, आपको उसी नंबर से कॉल करना जो आपके अकाउंट से लिंक हो, यानी रजिस्टर्ड हो। आपने जो अकाउंट खुलवाए खुलवाए होंगे उस समय जो नंबर दिए होंगे उस नंबर से कॉल करना, और जिसका भी अकाउंट हो उसी उस उसको ही बात करना होगा, क्योंकि वहाँ पे आपका डिटेल्स मांगा जाएगा। जैसे हो सकता है आपका डेट ऑफ बर्थ मांगा जाएगा, आपका मोबाइल नंबर मांगा मांग सकता है, आपका पिन कोड एरिया का, ये सब डिटेल्स वहाँ पे मांग सकता है। मांगने के बाद आपका जो customer id होगा वो आपको दे देगा और अपना customer id को आप नोट कर लेंगे। यानी आप बड़ी आसानी से इस तरह से अपना customer id को पता कर सकते हैं। वो, वो आपको प्रोवाइड करेगा। प्रोवाइड करने के बाद अपना customer id को आपको नोट डाउन कर लेना कॉपी में। हो सकता है आपको कुछ और डिटेल्स मांग सकता है, जैसे आपका फादर्स नेम, मदर्स नेम, आपका डेट ऑफ बर्थ भी पूछ सकता है, तो वहाँ पे अपना डिटेल्स डिटेल्स बताएंगे। यहाँ पे आपको अपना ओटीपी वगैरह नहीं बताना। अगर आपको ओटीपी पूछता है तो वहाँ पे आपको अपना ओटीपी नहीं बताना, सिर्फ अपना डिटेल्स बताएंगे, जैसे date of birth, mother's name, father's name, आपका एज, उसके बाद आपका मोबाइल नंबर, ये सब जान जानकारी वो लेगा, आपको बता देना। बताने के बाद आपका जो customer id होगा वो आपको प्रोवाइड कर देगा। तो, तो दोस्तों इस तरह से बड़ी आसानी से अपना इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का customer id को पता कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। अगर इस तरह का हेल्पफुल जानकारी और लेना चाहते हैं चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको कुछ पूछना हो, कुछ क्वेरीज हो तो comment बॉक्स में comment कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।